हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करेंगे Class 10th का worksheet, worksheet no.24। Worksheet हमारा है 29 August 2020 का और आज का हमारा टॉपिक है भारत में अखाद्य फसलें। तो आज हम डिस्कस करेंगे भारत में अखाद्य फसलों के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उन्हें भी वर्कशीट नंबर 24 सॉल्व करने में हमारी वीडियो से हेल्प मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वर्कशीट नंबर 24। Worksheet number 24 Social Science का वर्कशीट है और आज का हमारा टॉपिक है भारत में अखाद्य फसलें। आज हम जानेंगे भारत में उगने वाले अखाद्य फसलों के बारे में। तो यहाँ देखिए फसलों के नाम दिए हुए हैं। पहला फसल हमारा है रबर, दूसरा कपास और तीसरा जूट। ये सारी फसलें जो हैं इन्हें नकदी फसल कहा जाता है, यानी इन फसलों को व्यापार के पर्पज से उगाया जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम रबर के बारे में जानेंगे कि रबर को उगाने के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ क्या-क्या होनी चाहिए। तो यहाँ देखिए भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल है रबर। भूमध्य रेखीय क्षेत्र कहने का अर्थ है यहाँ पर बच्चों, भूमध्य रेखा के उत्तर तथा दक्षिण में 5 डिग्री अक्षांश तथा 10 डिग्री अक्षांश पर विस्तृत जलवायु को कहते हैं भूमध्य रेखीय क्षेत्र। 5 डिग्री अक्षांश से लेकर के 10 डिग्री अक्षांश तक क्या है, यह विस्तृत है, यानी कि फैला हुआ है। भूमध्य रेखा को क्या कहते हैं, इक्वेटर। रबर की खेती के लिए 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा आवश्यक है, 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान और नम एवं आर्द्र जलवायु होना चाहिए। जलवायु कैसा होना चाहिए, नम होना चाहिए, यानी कि नमी से युक्त होना चाहिए और आर्द्र होना चाहिए। अब हम जानेंगे रबर किन-किन राज्यों में उत्पादित किया जाता है। तो भारत के केरल राज्य में, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और मेघालय की गारो पहाड़ियाँ, इन सब जगहों पर रबर की खेती की जाती है। विश्व में प्रमुख उत्पादक देशों में भारत का 5वां स्थान है और थाईलैंड जो है वह रबर की खेती यानी रबर की उपज में पहले स्थान पे है।
अब आगे देखिए, दूसरा है हमारा कपास। कपास भी नकदी फसल है। अब कपास के लिए उपयुक्त जलवायु कैसी होनी चाहिए जिससे कपास की खेती अच्छी हो? तो यहाँ देखिए, दक्कन पठार के शुष्कतर भागों में काली मिट्टी इसके लिए उपयुक्त मानी जाती है। बच्चों, कई बार यह प्रश्न में भी पूछा गया है कि कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है, तो काली मिट्टी जो है वह सर्वाधिक उपयुक्त होती है कपास की अच्छी फसल के लिए। तापमान कैसा होना चाहिए कपास की फसल के लिए? तो उच्च तापमान होनी चाहिए और वर्षा हल्की वर्षा होनी चाहिए। 210 पाला रहित दिन और खिली धूप की आवश्यकता होती है। तो यहाँ देखिए, 210 पाला रहित दिन होने चाहिए और खिली धूप होनी चाहिए। पाला शब्द का अर्थ क्या होता है? पाला शब्द का अर्थ होता है हवा में मिले हुए पानी या भाप के अत्यंत सूक्ष्म कण, यानी सब बहुत ही छोटे छोटे कण जो ठंडक के कारण पृथ्वी पर सफ़ेद सतह के रूप में जम जाता है, इसे हम कहते हैं पाला। पाला अगर पड़ता है तो क्या होता है, यह फसल को नुकसान पहुंचाता है। अब देखिए, भारत में किन किन राज्यों में कपास की अच्छी फसल होती है, तो सबसे अग्रणी है महाराष्ट्र, उसके बाद गुजरात, उसके बाद मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। कपास की खेती सर्वाधिक महाराष्ट्र में होती है। अब यह देखिए, उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है भारत का? तो कपास के उत्पादन में भारत का विश्व में तीसरा स्थान है। इसके सबसे पहले साक्ष्य सिंधु घाटी सभ्यता से मिलते हैं। किसके? तो कपास के। कपास का जो है वह सबसे पहले साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो सिंधु घाटी सभ्यता से कपास का साक्ष्य मिलता है। कपास की खेती में चीन जो है वह पहले स्थान पे है, भारत तीसरे स्थान पे है। अब अगला देखिए, अगला हमारा है जूट, और जूट भी क्या है, नकदी फसल है। तो चलिए अब हम जूट के बारे में जान लेते हैं कि जूट को उगाने के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ क्या-क्या होनी चाहिए। तो जूट की फसल बाढ़ के मैदानों में जल निकासी वाली उर्वरक मिट्टी में उगाई जाती है। अब यहाँ देखिए, जूट की फसल कहाँ उगाई जाती है? तो बाढ़ के मैदानों में, यानी जिन जगहों पे बाढ़ आ जाता है उन जगहों पे जूट का फसल अच्छा होता है। साथ ही उस जगह पे जहाँ जल का निकास होता रहे, यानी कि जल का ठहराव ना हो बल्कि जल निकलता रहे, और मिट्टी वहाँ की कैसी हो जाती है तो उर्वर, क्योंकि जब बाढ़ आती है तो बाढ़ की वजह से बहुत सारे जगहों की मिट्टी कट कर के आ जाती है और वह एक किनारे इकट्ठी हो जाती है और वहाँ की मिट्टी जो होती है वह काफ़ी उर्वर होती है, यानी उर्वरता से भरी हुई होती है, बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल होती है। इसीलिए जूट की फसल के लिए वह मिट्टी बहुत ज़्यादा उपयुक्त होती है। उसके बाद देखिए, इसे बढ़ने के लिए उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। तो जूट को ग्रो करने के लिए उच्च तापमान 25 से लेकर के 35 डिग्री तापमान की आवश्यकता होती है। और वर्षा कितने प्रतिशत होनी चाहिए? तो वर्षा जो है वह 90 प्रतिशत होना चाहिए। इससे जूट की खेती जो है वह अच्छी होती है, जूट की फसल अच्छी होती है और जूट का फसल भी व्यापार के लिए किया जाता है। यह भी नकदी फसल के अंतर्गत आता है। जूट जो है वह भारत में किन किन राज्यों में उगाया जाता है? तो जूट उगाया जाता है पश्चिम बंगाल में, बिहार, असम, उड़ीसा, ये सभी प्रमुख जूट उत्पादक राज्य हैं जहां जूट का उत्पादन सर्वाधिक होता है। आगे देखते हैं कि जूट की उपज में भारत का स्थान कौन सा है। जूट उत्पादन में भारत विश्व में पहले स्थान पे है। जूट को सुनहरा रेशा भी कहा जाता है। इसकी उच्च लागत के कारण और कृत्रिम रेशों और पैकिंग सामग्री विशेषकर नायलॉन की कीमत कम होने के कारण बाजार में इसकी मांग कम होती जा रही है। तो किसकी? जूट की मांग बाजार में कम होती जा रही है।
चलिए आगे अब हम प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधार के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ देखिए, सुधार की तत्काल आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधारों के अभाव में लगातार भूमि संसाधन के प्रयोग में कृषि का विकास अवरुद्ध हो जाता है तथा इसकी गति मंद हो जाती है। बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए यह एक मुख्य चुनौती है। इसीलिए सरकार ने निम्नलिखित प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत सुधारों की शुरुआत की है। तो चलिए देखते हैं सरकार ने किन किन प्रौद्योगिकी संस्थागत सुधारों की शुरुआत की है। तो यहाँ देखिए, हरित क्रांति एवं श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति को कहा जाता है ऑपरेशन फ्लड, इसकी शुरुआत की। जोतों की चकबंदी, यानी जो भी खेत होता है उसको चारों तरफ से क्या कर दिया जाता है, घेर दिया जाता है। उसके बाद सहकारिता तथा जमींदारी आदि समाप्त करने की प्राथमिकता दी गई।
पहले क्या होता था, जमींदार होता था जिसके अंतर्गत खेत आता था और बहुत सारे लोग उसके अंदर काम करते थे। तो सरकार ने सहकारिता को हटाया और उसके साथ जमींदारी प्रथा को समाप्त कर खेतों को किसको दिया, किसानों को दिया, ताकि वह उस पर फसल उगा सके। व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम शुरू हुआ। व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम के अंतर्गत छोटे-छोटे यानी छोटे-छोटे भूमि पर अधिक से अधिक अनाज किस प्रकार उपजाया जाए उसके लिए विकास आरंभ किया गया। उसके साथ ही फसल बीमा का प्रावधान हुआ। फसल बीमा कहने का अर्थ है कि अगर फसल में आपका नुकसान होता है तो सरकार किसानों को उसका पैसा देगी। किसानों को कम ब्याज दर पर कर्ज दिया सरकार ने। उसके बाद प्राप्त करने वाले ग्रामीण बैंकों, समितियों एवं बैंकों की स्थापना की। तो किसानों की मदद के लिए सरकार ने उन्हें कम ब्याज दर पर कर्ज दिया ताकि वह अच्छे से खेती कर सके और फसल उत्पादित कर सके। उसके साथ ही हर जगह ग्रामीण बैंक, समितियों एवं बैंकों की स्थापना की ताकि इससे किसानों को फायदा हो। भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड KCC एवं व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा कार्ड PAIS भी शुरू की। भारत सरकार ने क्या-क्या शुरू की? तो किसान क्रेडिट कार्ड शुरू किया जिससे किसानों को बहुत ही फायदा हुआ। उसके साथ ही व्यक्ति दुर्घटना बीमा कार्ड भी शुरू किया। अगर किसी व्यक्ति को दुर्घटनावश कुछ हो जाता है तो उनके लिए भी एक कार्ड बनाया जिसे संक्षिप्त रूप में PAIS कहते हैं। किसानों को बिचौलिए के शोषण से बचाने के लिए सहायता मूल्य एवं कुछ महत्वपूर्ण फसलों के लाभदायक खरीद मूल्यों की सरकार ने घोषणा की। तो अब यहाँ देखिए, पहले क्या होता था, जैसे ये किसान है, मान लीजिए ये हमारा हो गया किसान, किसान ने फसल उगाया तो किसान का उगाया हुआ फसल बिचौलिया खरीद लेता था, यानी सस्ते दामों पर बिचौलिया उनकी फसल को खरीद लेता था और महंगे दामों पर क्या करता था, वह फसल को बेच देता था। उसके बाद बिचौलिया क्या करता था, महंगे दामों पर फसल को बेच देता था। तो इससे क्या होता था, जो किसान होते थे उनको नुकसान हो जाता था, क्योंकि उन्हें उतनी पूंजी नहीं मिल पाती थी जितना वह अपने फसल में लगाते थे। फ़ायदा किसको होता था, तो बिचौलिए को, जो सस्ते दामों पे किसानों से खरीदता था और महंगे दामों पे उस फसल को बेच देता था। चलिए वर्कशीट से संबंधित कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, जिसको हम सॉल्व करेंगे। पहला प्रश्न हमारा है, नीचे दो फसलें एक्स और वाई दी गई हैं। दी गई जानकारी की मदद से उनकी पहचान करें और उनसे संबंधित प्रश्न के उत्तर दें। तो यहाँ देखिए, एक्स हमारा है, एक्स एक रेशे वाली फसल है जो सूखी काली मिट्टी में बेहतर उगती है। इसे उगने के लिए पाला रहित जलवायु और उच्च तापमान चाहिए। भारत के कौन से राज्य प्रमुख हैं जहां इन जहां इसके उत्पादन होते हैं? तो हमें इसका आंसर नीचे लिखना है क्योंकि वहाँ स्पेस नहीं है, तो हम इसका उत्तर यहाँ लिख देते हैं। कौन सा होगा, अभी हमने पढ़ा है, तो यह हो जाएगा हमारा कपास। कपास कपास की खेती उच्च तापमान वाले जगह पे होता है। साथ ही काली मिट्टी में कपास की खेती बहुत ही अच्छी होती है और यह रेशे वाली फसल है। अब देखिए ख का उत्तर भी हम जान लेते हैं कि ख का उत्तर क्या होगा। पहले हम ख प्रश्न को पढ़ेंगे। ख प्रश्न में हमारा है वाई एक और रेशेदार फसल है, पर यह ज़मीन में नहीं उगती बल्कि कीड़े के कोकून से प्राप्त होती है, जो मलबरी के पेड़ों की हरी पत्तियों पर पलता है। औरतें इस रेशे से बुनी गई साड़ियाँ पहनती हैं। तो यह कौन सा है? तो यह हमारा रेशम है, रेशम। ठीक है, इस फसल का नाम है रेशम। रेशम का जो फसल है वह उगता है पेड़ों पर और यह कीड़े के कोकून से बनता है, रेशम के कीड़े से बनता है रेशम। अगला प्रश्न हमारा है, आपको क्या लगता है जूट को सुनहरा रेशा क्यों कहा जाता है? इसके दो उपयोग बताइए। बाजार में इसकी मांग क्यों कम होती जा रही है? तो दूसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, जूट को सुनहरा रेशा उसके रंग की वजह से कहा जाता है। तो यहाँ हम लिखेंगे जूट को सुनहरा रेशा उसके सुनहले रंग की वजह से कहा जाता है, क्योंकि उसका जो रंग होता है वह सुनहरा होता है। सुनहरे रंग की वजह से कहा जाता है।
अब देखिए अगला है, इसके दो उपयोग बताइए। तो इसके उपयोग क्या-क्या हैं, हम किन-किन चीज़ों में इसका उपयोग करते हैं? तो इसका उपयोग हम करते हैं रस्सी बनाने में, इसकी रस्सी भी बनती है। दूसरा हो जाएगा हमारा दरी, इससे दरी भी बनाई जाती है। अब देखिए प्रश्न संख्या दो में एक और प्रश्न पूछा गया है, हमारा है बाजार में इसकी मांग कम क्यों हो गई है? तो इसका उत्तर भी हम यहीं लिखेंगे। दूसरा है बाजार में इसकी कीमत कम क्यों हो गई है? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा बाजार में नायलॉन की कीमत कम होने की वजह से वजह से आज जूट की कीमत भी क्या हो गई है, कम हो गई है। ठीक है, तो ये हो गया प्रश्न संख्या दूसरे का आंसर। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है हमारा। हमारा है कि सोड़ा एक एकड़ के ज़मीन के टुकड़े पर खेती करने वाला सुल्तानपुर गांव का एक छोटा किसान है। आपको क्या लगता है निम्नलिखित संस्थागत सुधारों से उसकी दशा किस तरह सुधरी है? तो इसका जवाब आप हमें कमेंट में बताएं। तो ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वर्कशीट में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी वर्कशीट को सॉल्व करने में हमारी वीडियो से हेल्प मिल सके। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वर्कशीट में। आप सबका धन्यवाद।